कि यह देखिये यह देखिये पानी कितना साफ है हर्षी हर्षी इदिने यह देखिये पानी बहुत ही साफ है यह देखिये हम लोग पत्थर फेकेंगे यह देखिये बहुत ही साफ है चलिए चला जाए असलाम अलेकूम एंड गूड मॉर्निंग एवरीवन फ्रॉम जिस्पा तो आज हम लोग जिस्पा से ले के तरफ निकलेंगे थोड़ी ही देर में फ्रेश हैं रेडी हैं पूरा फुल देखिये व्यू देखिये गाईज धूप बहुत ही जादा है यह देखिये यह हमारा एकोमोडिशन है यह देखिये धन्नो लगा हुआ है यह देखिये भीव बहुत ही कुपसूरत भीव है तो चलिए पैकिंग वगरा करते हैं और निकलते हैं यहां से तो गाइस हम लोग रेडी हैं निकलने के लिए चलिए चलते हैं बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिरहीम एल्लापाक खेर खेरियत से आज का दीन गुजारिये हमारा भी और आप सब देखने वालों का भी वाव बहुत ही अच्छा भीव आ रहा है गाइस यह देखिये एक राइडर और वह देखिये मालस्टोन में जिसपाँ जीरो किलोमीटर यह देखिये भेंड बकली सारे चरवाहा भी यह देखिये कितना अच्छा है व्यूट में हुँआब धंच्छा है व्यूट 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 यह लोग मेरे ख्याव से बेचते बेचते आया है आगे की और जो भेडबकडी था क्योंकि बहुत ही ज़्यादा था हम लोगों ने पीछे देखा मनाली मनाली से पहले दार्चा चार किलोमेटर सर्चू देरासी किलोमेटर माइल स्टोन में दिखाया अभी यह हमारा सर्विस डियू दिखा रहा है क्योंकि रास्ते में तो कुछ मिला ही नहीं सर्विस का जगा यह देखिए ब्रीज का भीव कितना खुबसूरत आ रहा है बहुत ही खुबसूरत भीव आ रहा है यह देखिए ब्रीज का हम लोग जाएंगे वहां ऐसे घूम के फिर उपर की और उधर चड़ते चड़ते जाएंगे यह देखिए यह देखिए सारे राइडर भाई यहां पर और वाटर बोतल हमें भी ले लेनी चाहिए क्योंकि आगे फिर मिलेगा नहीं अब परिशानी होगा टाइम हो रहा आड़ बच के बारा मिनट यहां पर हमें भी वाटर बोतल ले लेनी चाहिए यह देखिए चेक पोश्ट है यहां पर यह देखिए सर लिख रहा है नंबर गाड़ी का हो गया हमारा एंट्री चलते हैं हम लोग हम लोग वहां से वाटर बोतल ले लिए क्योंकि आगे पानी मिले ना मिले खेर माउंटेन का पानी भी पी सकते हैं बहुत ही अच्छा है लेकिन हमें तो आदब नहीं है ना भाई क्या भीव है भाई वह देख भाई पूरा बर्फ उपर में वाव वह देखिए हम लोग वहां से आये सर्चू सेवेंटी सेवें किलोमेटर पाथ सीओ वह देखिए हम लोग वहां से वाटर बोतल लिये थे वह देखिए बहुत ही खुब्सूरत भी यहां पर बहुत ही खुब्सूरत है चोटे चोटे प्लेटूस देखिए कितने खुब्सूरत है यहां रास्ते में इस साइड का व्यू देखिए गाइस यह देखिए भेंड बकडिया यहां भी जाते हुए सब्सक्राइब लाइन से सब्सक्राइब बहुत ही अच्छा दिख रहा है क्या हुआ यार टायर तो ठीक है न यार इतना बड़ा बड़ा पत्थर आ जा रहा है रास्ते में टायर तो ठीक है न उपर का भी देखने का चक्कर में उतना बड़ा पत्थर पे टायर चड़ गया यार पता नहीं टायर का क्या हाल है थोड़ा आगे चल के रूख के देखते हैं टायर तो ऐसे सैडो में ठीक ही दीख रहा है बहुत ध्यान से यहां गाड़ी चलाना होगा यह देखिये सामने बहुत ही पत्थर पुत्थर है रास्ते में अभी यहां टायर में कुछ हो जाएगा तो टायर मिलेगा भी नहीं रास्ते में तो कुछ है भी नहीं यह धन्नो को क्या हो जाता है रहे रहे लगता है पीकप छोड़ने इसका फ्यूल खराब है लेकिन क्या करें जब तक चल रहा है चलाना पड़ रहा है यहां तो कोई सर्विस इंटर भी नहीं मिल रहा है ले में जाके देखना होगा यह देखिए थोड़ा ओफ रोड आ गया है क्या दो अघटी नहीं मिल रहा है लोड़ा है लेखिए ले गया है झाल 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 झाल